हालो दोस्तो नश्कार मैं अंग्रे सिंग दे जी एस प्लेट फ्रम यूट्यूब चैनल में आपका श्वागत करता हूँ तो दोस्तो आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए अंग्रे जी से संबंदित एकी बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो जिसमें यूपी टैट 2017 के लि अलावा काफी और भी इंपोर्टेंट शीज इसमें दी गई हैं तो वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि चैनल को प्लीज सब्क्राइब कर लीजे जिससे की नई वीडियो आपको आराम से पहुंचती रहे तो चैनल को सब्क्राइब कीजे लाइक कीजे शेयर कीजे तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो इंग्लिस का आज मैंने टॉपिक जो दिया आगा है वीडियो को इंग्लिस पार्ट वन महाविसी संग महाविसी संग का मतलब यही है कि एक दो वीडियो ही आएगी हो सकता है कि एवल यही हो तो इसका मतलब यह कि इसमें काफी कुछ है आफ के लिए शीखने के लिए तो इसको share कीजे वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को पहुचाईए लोगों के पास और इसमें Merchant of Venice काफी चीज़े दी गई है जो कि वीडियो के अंत में है तो फिलाल में चलिए सुरू करते हैं वीडियो को तो चैनल को सब्क्राइब करने के बाद चलिए सुरू करते हैं Bilingual Method के Bilingual Method के प्रतिपादक कौन है तो C.J. Dotson है जो कि दो भासाओं Hindi और अंग्रेजी मतलब दो दो भासाओं की त्वारा अगर कोई language को सीखा जाता है तो उसके प्रतिपादक C.D.Dotson है ठीक है What is the sound of leaves? Rustling जो पत्तियों की आवाज होती है वो चलने की सरसराहट की जो आवाज होती है उसको इंगलिस में क्या बोलते हैं? Rustling ठीक है What is the sound of C? तो जो C समुद्र की आवाज को क्या बोलते है? रोर नेक्स्ट है स्लेवल किन चीजों से गिरे होती है या स्लेवल किस से संबन्दित है तो इसका आंसर है स्लेवल वोविल से संबन्दित है नेक्स्ट है short story is the work of fiction तो short story किसे संबन्दित है? फिक्सन से संबन्दित है नेक्स्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है masculine feminine gender तो दोस्तो इसमें यूपीटेट परिच्छा में एक question जरूर आता है masculine and feminine से related जैसा मैं अभी आपको बताऊंगा कि पिछली वर्स कौन सा आया था और वो क्यों लोगों का अधिकतर गलत निकला होगा ठीक है तो देखो इसमें क्या है bachelor bachelor means quara तो इसका अगर feminine बनाओगे तो mad होगा ठीक है bore माने sewer saw ठीक इसका मतलब feminine हो जाएगा ठीक है buck means hiran doe माने इसका जो feminine ही रहना है ठीक है black man bell hyfer means हो जाएगा बच्चिया ठीक है अपनी भासा में next colt means बच्ड़ा इसका भी हो जाएगा flea next dreck dreck means बतक इसका हो जाएगा duck ठीक है इधर यह सब masculine है और उस side में feminine है ठीक है next earl earl means नबाव countess means नबाव की female ठीक है gender means huns who's ठीक है heart यह हो जाएगा row इसका बच्चिया monk means sadhu none तो इसका सीधा सीधा रहत है कि monk means sadhu वह sadhu जो पुरोस है इसका बच्चिया none भी sadhu होती है लेकिन sadhu ही कि उसको जो female होती है तो वही इसमें सब दिया गया है कि किस तरह ऐसी male और female सी question बन सकते है ठीक है इसका इस आई आरी sire means maharaja तो इसका हो जाएगा damn next stack means 12 singha तो जाएगा हो जाएगा है इसका hand next wizard means जादूगर ठीक है wizard next इसका female है witch ठीक है जादूगर नी इसकी बाद है lord lord means sajjan ठीक है तो sajjan इसका हो जाएगा lady ठीक है next है frayer ठीक है इसका हो जाएगा nun ये भी सही है fox means lomad vaccine lomad ठीक है bau means premie belly premika ठीक है jack ass गधा और genius ठीक है इसका उल्टा हो जाएगा next है host पुरस मेजबान और hostess महला मेजबान ठीक है count का सामन्त है और countess का इसका हो जाएगा आपका उल्टा ठीक है तो यहाँ हम देखते हैं कि ये जितने भी question दिये गए इनसे female बनाने को आता है तो पिछली साल जो आया था question जो था ram ठीक है तो इसका हो जाएगा ewe ठीक है ये आया था जो कि मैंने इसमें अलग से नहीं लिखा है लेकिन फुर्वी में आपको knowledge के लिए बता दूँ ठीक है इसके बाद देखते है 12 मतलब कच्छा बारा की poem और poet उससे related questions भी आते है कि इस poem के poet कौन से है ठीक है तो बहुत ही जल्दी इसको discuss करते है तो कच्छा बारा की poem mercy mercy के poet है William Shakespeare ठीक है next character of a happy life Sir Henry Witton ठीक है true beauty के Thomas Carew on his blind last John Milton Thomas Gray ठीक है the scholar Robert Southie ठीक है इसके बाद है education of nature William Wordsworth element PB Sally love all a damn son's mercy John Keats ठीक है to the pupils के poet है Henry L. Doros you ठीक है passing of the author Alfred Len Johnson captain Michael captain Walt hitman ठीक है यह यह अब राम Lincoln की sorry George Washington की बारे में है dower witch Matthew Arnold ठीक है our casualty Torudat my heaven Ravindna Techore की poem है ठीक है my heaven अगला है if Redard Kipling ठीक है Nightingales Roberts Brinks ठीक है इसके बाद है stopping by words on a snowing evening इसके है Robert Frost next अब Planquin Bearers स्रोजनी नाइडू Song of the free Swami बिबेकानन्द यह तो आपकी 20 poems हुई जो intermediate में पूछी जाती थी इसके बाद है कच्छा 9 की poem जो 9th class की poem हो सकता है पूछ दिया जाए To Mountain and the Squelor Ralph Redo Immersion है Sympathy की है Charles Mackey Faithful Friend की William Shakespeare इनकी पूछी जा सकती है ठीक है next है Indian Weaver की है सरोजनी नाइडू और I Go To The Sir Sail Race ठीक है इसके बाद कच्छा 10 की poem यह पूइट इसकी भी देख लो class 10 The Fountain की है James Russell Lowell The Sam of Life H.W. Longfellow Perfect Light Ben Johnson और Last Air Nation Builders R. Ralph Waldo Immersion या R.W. Immersion ठीक है तो यह तो आपकी हुई अच्छा 10 की poem में point इसकी बाद अन्तिम topic इस वीडियो का है कि Merchant of Venice में क्या है ठीक है Merchant of Venice जो की most important topic है पिछली साल 10 से 11 question पूछी गई थी जिसमें की अधिकतर लोगे question गलत हुए थे ठीक है तो आज इस पर हम चर्चा करेंगे जिससे की अगली बार ऐसी गलती ना हो सके तो Merchant of Venice ये एक Venice के व्यापारी के बारे में एक drama है intermediate में है तो चलो ज़्यादा देर न करते हैं इसमें हम इनकी पात्रों को समझते हैं ठीक है Merchant of Venice में तो देखो Antonio एक ऐसा व्यापारी है जो इस drama का मुख पात्र है इसी के नाम पर Merchant of Venice drama का नाम रखा गया है ये व्यापारी है इसकी मर्चेंट बोलते है ठीक है Merchant of Venice इसमेंस का व्यापारी है ये Christian है ठीक है और ये बहुती अच्छे स्वयभाव का है ये इसकी विसेश्टा है Antonio की इसकी जो प्रतिद्वन्दता है वो इदर सायलॉक से है ठीक है ये एक और व्यापारी है ये ये सूद खोर भी है उची दर पर व्यापायों को देता है लेकिन ये जीव है यहुदी है और इंदियनों के बीच काफी मन मुटाव है ठीक है तो देखते है Antonio में क्या और है Antonio का दोस्त है Antonio का दोस्त है ये जो मैंने लाइन खींची हुई है ये कुछ इस तरह से इसका मतलब ये है कि एक दूसरे की दोस्त है सभी लोग ठीक है तो देखते हैं और किस और दोस्त कौन-कौन से है Antonio का दोस्त है बेसेनियो ठीक है बेसेनियो एक ऐसा विक्ति है जो Antonio से पैसे उधार मागने चाता है सुरू में ही ड्रामा में बताया गया है कि Antonio से पैसे उधार मागने के लिए गया है तो Antonio के पैसे है नहीं इस मर्चेंट के पास वो अभी प्रॉब्लम में चल रहा है तो इसने कहा कि हम तुमें किसी और रिसूर्स से पैसे दिलवाएंगी तो Antonio पैसे के लिए एक सर्थ रखी कि अगर निश्चिस समय पर अगर वो पैसा नहीं लोटाता है तो उसे एक पाउंड मास अपने हिरदाय के पास से देना होगा ठीक ये कंडिसन उसने रखी थी तो चलिए और आगे देखते और क्या है तो बैसेनियों ने पैसा ले भी लिया था और आगे देखते क्या होता है बैसेनियों को तोस्त लोरैंज हो है और एक ग्रेशियानो भी उसका दोस्त है यहाँ Plus चिन्द का मतलब है कि यह सब पुरुस है ठीक है तो और देखते है बैसेनियों की साधी पोर्सिया से हुई है बहुत important question से आपको समझने है कि पोर्सिया किस से संबंदित है या फिर Jessica की साधी लॉरेंजे उसे हुई है और NERSA की साधी ग्रेशियानों से हुई है ये तीन प्रमुक साधीयं हुई है इस पूरे ड्रामा में ठीक है तो इनके बारे में भी बताना चाहूँगा कि जो पोर्सिया है ये एक संदर राजक्मारी है जिसके पिता इस तरह से इसका विवाह करना चाहते है कि तीन बॉक्स है ठीक है तीन बॉक्स है पोर्सिया से साधी करने के लिए बहुत सारे जैसे प्रिंस ओफ मुरक्को था मुरक्को कराजक्मार तो उन्होंने सोने के डिब्बे को और चान्दी के डिब्बे को सीलेक्ट किया था जिसमें पोर्सिया की फोटो नहीं निकली थी लेकिन जो बैसेनियों था जिससे पोर्सिया प्यार भी करती थी तो उसने इसी डिब्बे को सलेक्ट किया था तो जिससे की पोर्सिया के विवाब बैसेनियों से हो गया था ठीक है तो कुलमला के ये इतना आपको समझ में आगए हूँ कि पोर्षिया की साधी बेसेनियों से हुई थी और किस विदी सी box three box मतलब एक competition थी जिसमें इस चीज को चुननना था तब इसकी पोर्षिया की साधी हुई दूसरा है कि बेसेनियों का जो मित्र था लॉरेंजो इसकी साधी जैसका से हुई थी अब जैसका कौन है यह आपको ध्यान रखना कि जैसका है यह जैसका साइलोक की पुत्री है जो दूसरा व्यापारी है इसमें जो सूद खोर है साइलोक इसकी पुत्री है यहाँ पे लिख से भाग कर ठीक है सी इलोफ्स वो भागती है ठीक है पतलब अपने घर से पिताजी का सामान और सभी चो है पैसे रुपय पैसे लेके भाग जाती है और लॉरेंज चि frankly ठीक तो पूछा जा सकता कि जैसका कि साधी किस प्रकार से ली थे उसने भाग की लॉरेंजों से साधी किये ठीक है यह साहलॉक की पुत्री है नेक्स्ट है एक और साधी हुई है ग्रेशियानों की तो ग्रेशियानों भी बैसेनियों लॉरेंजों और एंटोनियों का एक से दोस्त है और उसकी साधी नेरसा सी हुई है और यह सामान निसी साधी है, इसमें कोई टेक्निकल्टी नहीं हुई है, कोई विसेस बात नहीं हुई है, जैसे कि पोरसिया में चुना हुआ था, और जैसका ने भाग कर साधी की, नेरसा ने सामान निसी साधी की और नेरसा कौन है, तो नेरसा मैं आपको बता दूँ कि यह की मेड है पूरसिया की सहेली भी कह सकते है पूरसिया की नौकर है और नहरसा की साधी ग्रेशियानों से हो गई है ठीक तो यह हुआ आपका साधी कफंडा जो की इस पूरे ड्रामा में तीन साधी हुई है तो यह आप से पूछा जा सकता है ठीक है तो इसना आपको समझ में आ सबी एक दूसरे सμबंदे थे हैं आगे देखते हैं कि सायलॉक के बारे हम क्या है सायलॉक एक व्याफारी है सूद खोर है और एक जीव है जीव का मतलब यहूदी है और यह क्रिस्चियन लोगों से घ्रणा करता है और चूँकि एन्टॉनियो क्रिस्चियन है कौन व्यक्तत और थी, तो सायलॉक प्लास है, इसका मतलब ये पुरुस है, और इसके घर में एक पुत्री है, जैस का, ठीक है, ये यहाँ पे लिखा है, तो जैस का इसकी पुत्री है, जो की भाग कर उसने शादी किये हूपर अभी बताया जा चुका है, और इसका एक लैंसल तो वहाँ पर एंटॉनियों की हार लगवक निश्चित थी, लेकिन पूर्सिया और उसकी सहेली नैरसा, ये दोनों वकील के वेस में वहाँ पर पहुंचते हैं नियालाय में, और एक ऐसा दया की उपर मरसी की उपर स्पीच देते हैं सायलॉक के लिए, कि आप दया दिखा ये बेसेनियों और एंटाउनियों की प्रती उनको छोड़ दीजिए लेकिन सायलोग नहीं मानता है तो अंतता पोर्शिया उससे कहती है कि आप एक पॉंड खून या मास ले सकते हैं उसके हर्दै से बट बट लेकिन आप एक पॉंड के अलावा एक बूंद भी धरती पर खून नहीं गिरना चाहिए अगर वो गिरता है तो सायलोग की पूरी संपत्ती सोना चांदिया जितना भी रुपया पैसा है आपंधते हैं तो यहाँर के पूरी समझ ली है एक pound mask की जो सरत थी उसको भी मैं समझा चुका हूँ तो आप एक न्याला है वो वाली जो condition थी कि न्याला है में कौन जीता कौन आ रहा वो भी मैं अभी आपको बता चुका हूँ कि कौन जीता ठीक है स्पीच शिखो सोकर मतलब इन्होंने ऐसा निर्णा दिया कि एंटोनी और बैसेनियों यह दोनों जीत गए तो इस खुसीज को लेकर बैसेनियों ने पोर्सिया को अंगूठी इनाम में दे दी और ग्रेशियानों ने भी नेरसा को अंगूठी इनाम में देती यह जानते तो जब वो घर पे लोटे यह सभी लोग मिलते हैं तो सभी दोनों मेलाएं अंगूठी मांगती हैं अपने पतियों से ठीक है क्योंकि इनी को दिया गया था च्छद में इसमें जब इनसे मांगती है तो वहाँ पे एक हास्या प्रदिस्थिती बन जाती है और अंत में वो राज बता दिया जाता है पूर्शिया के द्वारा और नेर्सका के द्वारा तो वहाँ पे काफी कुछ ड्रामा का एक सुखत और बाती रोमान चक अंत हो जाता है तो यह था आपका मर्चेंट आफ वेनस का एक सार जिसमें मैंने बताया कि किस तरह से व्यापार हुआ इसम संबंदित है और इसमें जो सायलॉक है वो किस तरह से इन दो पात्रों से संबंदित है तो इसमें काफी कुछ डिसकर्स किया है तो उमीद है आपको वीडियो पसंद आएगा लेकिन जाने से मैं बताना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजे जिससे कि इ यूजफुल वीडियो आपके पास पहुंचती रहे ठीक है तो नमस्कार मिलते अगली वीडियो में